लेकिन नंबर्स कोई बहुत जादा बढ़े नहीं है, अब आने शुरू होंगे, कल भी ग्रॉस वॉल्यूम नाइन थाउजन क्रोर के करीब ही थे, अब मेरे खाल से फुल वॉल्यूम आने शुरू होंगे मार्केट में, और DIA ने करीब-करीब 8.62 क्रोर बेचा और FIA ने करी प्रिप्रेट देखिया आप, इंडेक्स फूचर और स्टॉक फूचर का डीटा, FIIs का, इंडेक्स फूचर में FIIs ने 619 क्रोड बेचा और स्टॉक फूचर में FIIs ने 2,832 क्रोड बेचा, जब भी चारो इंस्टूमेंट्स में बाइंग हो, मार्केट अगले दिन नहीं मेरे यह एक parameter है, कि कल सबने selling कर रखी है, और सब यह expect कर रहा है कि market गरेगा, हो क्या रहा है, हर कोई expect कर रहा है कि market यहां से गरेगा, और बस जितनी rally होने थी वो हो चुकी है, market ऐसे oblige नहीं करेगा, मुझे लग रहा है इसके लिए shot covering मुझे लग रही है, एक और reason में बतायत है, लेकिन, लेकिन, एकिस पांच सो कर जो लू है, वो बहुत strong लू है, इतनी असानी से नहीं टूटे गा है, एकिस पांच सो कर लू, अगर टूट गया तो मैं कहूंगा, मैं गलत हूँ, बहुत simple है, तो यह 3-4 data pointers है, एक और चीज जो मैं setup में जोड़ देता हूं, लगात पुट कोल देशों देखिए, अब आप 0.76 पर आ गया, कहां ये market पिछले हफते 1.42, 1.45 के पुट कोल देशों पर ओगया था, और कहां ये एकदम से 0.76 पर आकर oversold हो गया, ये market हमारी ऐसी ही करती है, एक हफते में overbought से oversold, इसलिए मुझे लग रहा है कि market में rally आएगी, एक risk बन का मामला, बन का मामला रिस्क है, इसमें मैं 100% कहूंगा, एक और आड हो गया, Nail को, और साथ स्टोक हो गया, साथ स्टोक हो गया, बन में, ये थोड़ा सा एक रिस्क का मामला है, बिलकुल, लेकिन जैसा मैंने कहाना, feeling आ रही है, obviously आप कुछ भी करेंगे, stop loss के 500, considering उसी के आसपास हम, उसी पर जाकर टिके थे, ये hold करना काफी important है अज के लिए, Nifty में, क्या level आपके लिए? होल्ड करना important है, लेकिन possible है कि एक बार के लिए आप ब्रेक भी करते हैं, ये possible है, उससे क्या होता है, कही बार, इसी तरीके से, लोगों के stop loss trigger होते हैं, कही बार आपको system एक चीज़ नोट करेंगे, लोगों के stop loss trigger करने के बाद मार्केट भागता है, ये market का एक रूल होता ह कही बार कि जो छोटे traders होते है, उनका stop loss पहले hit करेंगे, उसके बाद भागेंगे, बड़े traders का देखके रखते हैं कि छोटे traders का stop loss कहा है, कही बार ये भी possibility होती है, ये सब चीज़े होती है market में, इसके लिए मैं थोड़ा सा zone दे रहा हूं, instead of particular level, पहला support आपका 21450 से 21500, कल 21450 से 21500 आपका पहला support है, अगर ये टूटे और इसके नीचे हम बंद होने लगे ना, तो मुझे लग रहा है कि बड़ा support है 21238 तो 21322, उसकी तरफ हम बढ़ सकते हैं, जो कि आपका 20-day simple moving average और 20-day exponential moving average वहाँ पर placed है, मेरी approach क्या रहेगी आज के लिए, थोड़ा सा, बहुत 10-20%, अगर market green में खुल रहा है तो, वहाँ पर buy करने की कोशिश करें, और उसके बाद add करने की कोशिश करें, 21450 तो 21500 के zone में, और एक stop loss लगा दे 21400 का, 21380, 390 के असपास, उसको एक stop loss लगा दे, ये trade मुझे लग रहा है कि आज आज आपके लिए अच्छा है reward risk लेकर आ र रही आ सकती है, तो lower level से और भी ज़्याद रही आ सकती है, तो ये इसके कारण एक reason है, लेकिन अगर market उसको हमको oblige नहीं कर रहा है, और higher level से slip कर रहा है, अगर higher level से slip कर रहा है market, और recovery fail हो रही है, तो short भी करें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, day high का stop loss लगा लें उसमें, ले आप देखें, पिछले तीन trading sessions में जो हुआ है, और उससे पहले जो market में rally देखने को मिली है, आपने फिर position थोड़ी सी positive side पर रखनी और उसके बारे में सोचना शुरू करना है, निफ्टी bank का अनुच, considering कल निफ्टी bank resilient था, लेकिन निफ्टी bank में एक ही दिक्कती जिस तर और drive कर सकता है दबाव, या फिर अब यहां से मौका है फिर खरदारी का, बिल्कुल 100% आपने, बिल्कुल जिस से ही थे हिटिंग नेल on the head, कल HDFC bank ने बैंक निफ्टी गरा है, बैंक निफ्टी की दिक्कत ही है कि एक दो स्टॉक का ही पूरा इंपक्त है, कल यही में वीरू अब इस दिक्टी की दिक्टी की बंद रहा है, एक मद HDFC bank का मुझे टेकनिकल चार्ट दिखा दे है अगर तो एक बहुत इंट्रेस्टिंग चीज़ है, पिछले महिने 12% की rally के बाद आप इस correction में कल HDFC bank 20-day Simple Moving Average पर बंद हुआ, ठीक है, यह 20-day में पॉस लेनी की त्यारी कर रहा है या नहीं rally में, यह interesting होगा, यहाँ पर बिल्कुल ब्लू लाइन है, वो 20-day Moving Average है, exactly वहाँ पर जाकर इसने कल रुका है, तो यह interesting हो सकता है, अब आते हैं bank nifty पर, मेरे खैल से bank nifty के कल के move के बाद मुझे लग रहा है कि थोड़े से sign है bottoming out के, तो 47 450 to 47 500, options के यह यहाँ पर मुझे लग रहा है कि support मिलेगा, प्लस कल का lobby placed यहाँ पर, bank nifty का, और बड़ा support है bank nifty का, 47 300 to 47 400, 20 dama, देखें कोई भी index जो एक बड़ी rally में हो, 3-4000 point की rally देखें हमने bank nifty में, वो इतनी असानी से 20 dama नहीं तोड़ेगा, तो इसके लिए एक और रीजन है कि इन in levels पर, bank nifty पर negative नहीं होना चाहता हूँ, वो negativity last 2-3 दिन में play out हो चुकी है, लेकिन in levels पर आप negative नहीं हो सकते, again, मेरी अप्रोच ही रहेगी, कि आप buy करने की कोशिश करें 47 600 to 47 700 के zone में, और add करने की कोशिश करें 47 500 to 47 600 के zone में, और एक stop loss लगा दे 47 400 का bank nifty पर, हालाकि ज्य support ले रहे हैं, इसमें कोई doubt नहीं है, तो let's hope for the best, कुछ support ले और एक pullback देखने को मिले, especially 3 दनों की बिक्वाली के बाद, अनुल बता दें कि money control पर दिये गए विचार, experts के अपने नीजी विचार होते हैं, website या management इसके लिए उतरदाई नहीं है, users को money control की सलहा है कि कोई भी चर्ज़ सलहीं है, या जिता मया आम को मिले, ये ओन कि sna़र है। झाल झाल